हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। Welcome back my channel TargetTeacherJob. मैं प्रियंका स्वागत करती हूं आप सभी का आपके अपने चैनल TargetTeacherJob में। दोस्तों, आज हम BEd चतुर्थ प्रश्न पत्र जनसंख्या शिक्षा एवं पर्यावरण शिक्षा के विषय में पढ़ेंगे और ये है आपका लेक्चर नंबर 43। तो चलिए देखते हैं, क्वेश्चन है, विश्व तापन के कारण और प्रभावों की व्याख्या कीजिए। ये आपके डीडी यूनिवर्सिटी 2019 में पूछा हुआ क्वेश्चन है। उत्तर देखते हैं। विश्व तापन का कारण। विश्व तापन का प्रमुख कारण मानवीय गतिविधियों के कारण ग्रीन हाउस गैसों की मात्रा में वृद्धि होना है। यहाँ पर अगर विश्व तापन की बात की जाए तो यहाँ पर आप समझिएगा कि ग्रीन हाउस गैस की बात हो रही है। और आगे हम देखते हैं ग्रीन हाउस गैसों की मात्रा में वृद्धि होना। तो विश्व तापन का क्या मतलब है? ग्रीन हाउस गैस की मात्रा में बढ़ोतरी होना। ग्रीन हाउस गैसों में मुख्य रूप से carbon dioxide, methane, nitrous oxide, ozone, chlorofluorocarbon आदि गैसें शामिल हैं। दोस्तों दोस्तों यहाँ पर हम देखें जो ग्रीन हाउस गैस में मुख्य रूप से कार्बन डाइऑक्साइड जो कि हम अपने सांस के द्वारा बाहर निकालते हैं, और मीथेन गैस और नाइट्रस ऑक्साइड, ओजोन, क्लोरोफ्लोरोकार्बन, ये सारी गैसें मानवीय क्रियाओं के फलस्वरूप विभिन्न कारणों से होती हैं जो ग्रीन हाउस गैस को प्रभावित करती हैं। किसी भी ग्रीन हाउस गैस का प्रभाव वातावरण में उसकी मात्रा में हुई वृद्धि, वातावरण में उसके रहने की अवधि और उसके द्वारा अवशोषित विकिरण की तरंग दैर्घ्य पर निर्भर करता है। ग्रीन हाउस गैसों में कार्बन डाइऑक्साइड वातावरण में सर्वाधिक मात्रा में उपस्थित है। ग्रीन हाउस गैसों का उत्सर्जन मुख्यतः जीवाश्म ईंधनों के दहन, उद्योगों, मोटर वाहनों, धान के खेतों, पशुओं की चराई, रेफ्रिजरेटर, एयर कंडीशनर आदि से होता है। दोस्तों, यहाँ पर हम देखें तो ग्रीन हाउस गैस का उत्सर्जन किस किस तरह से हो रहा है, तो जीवाश्म ईंधनों के कारण, जैसा कि जीवाश्म ईंधन में कोयला आता है, उद्योगों, मोटर वाहन और धान के खेतों में मीथेन गैस निकलती है, और पशुओं की चराई, रेफ्रिजरेटर यानी कि आपके यहाँ जो भी एसी, फ्रिज, ये सब चीज़ें चलती हैं, इससे भी क्लोरोफ्लोरोकार्बन गैस निकलती है जो कि ग्रीन हाउस गैस को इफ़ेक्ट करती है, और एयर कंडीशनर, एसी आदि से होता है। हालांकि वायुमंडल में सर्वाधिक मात्रा में पाई जाने वाली गैसें नाइट्रोजन, ऑक्सीजन और आर्गन है, लेकिन ये ग्रीन हाउस गैसें नहीं है क्योंकि इनके अणु में एक ही तत्व के दो परमाणु शामिल हैं, जैसे नाइट्रोजन, ऑक्सीजन, या फिर एक ही तत्व का परमाणु इनके अणु में पाया जाता है, जैसे आर्गन।
जब ये ब्राइवेट वाइब्रेट होते हैं तो इनके इलेक्ट्रिक चार्ज के वितरण में कोई परिवर्तन आता है, अतः ये अवरक्त विकिरण से लगभग अप्रभावित रहते हैं। अब हम देखते हैं जिन गैसों के अणुओं में अलग अलग तत्वों के दो दो परमाणु पाए जाते हैं, जैसे कार्बन मोनोऑक्साइड या हाइड्रोजन क्लोराइड, वे अवरक्त विकिरण को अवशोषित तो करते हैं लेकिन अपनी विलयता अभिक्रियाशीलता के कारण वातावरण में बहुत कम समय तक ही रहते हैं। यहाँ पर देखें तो किस तरह से कार्बन मोनोऑक्साइड और हाइड्रोजन क्लोराइड अवरक्त विकिरण को अवशोषित तो करते हैं लेकिन अपनी विलयता और अभिक्रियाशीलता के कारण वातावरण में बहुत कम समय तक ही रहते हैं। अतः ये ग्रीन हाउस प्रभाव में कोई महत्वपूर्ण योगदान नहीं देते हैं, इसलिए ग्रीन हाउस गैसों की चर्चा करते वक्त इन्हें छोड़ दिया जाता है। दोस्तों, यहाँ पर कार्बन मोनोऑक्साइड और हाइड्रोजन क्लोराइड ये ज़्यादा देर तक वातावरण में रह, नहीं रहते हैं, तो इस वजह से ये ग्रीन हाउस गैस को प्रभावित उतना नहीं करते हैं, इसलिए इनको छोड़ दिया जाता है, इनको नहीं जोड़ा जाता है ग्रीन हाउस गैस प्रभाव में। विश्व तापन के प्रभाव, चलिए आगे देखते हैं। विश्व तापन से पड़ने वाले प्रमुख प्रभाव निम्नलिखित हैं। किन क्या क्या प्रभाव होते हैं विश्व तापन, या एक तरह से हम कह सकते हैं कि ग्रीन हाउस गैस से क्या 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 चीज़ें प्रभावित हो रही हैं और इससे हमारे जीवन में क्या प्रभाव पड़ रहा है। तो चलिए आगे देखते हैं। ग्लेशियरों का पिघलना। ताप बढ़ने से ग्लेशियर पिघलने लगे हैं और उनका आकार कम होने लगा है तथा ग्लेशियर पीछे हटने लगते हैं। यहाँ पर हम देखें तो जो विश्व तापन की वजह से, या फिर हम कह सकते हैं यहाँ पे ग्रीन हाउस गैसों के इफेक्ट की वजह से जो ग्लेशियर है वो धीरे धीरे पिघल रहे हैं और पिघलने की वजह से ग्लेशियर पीछे की तरफ हट रहे हैं और कहीं ना कहीं वो समुद्र में आकर मिल रहे हैं, जिसकी वजह से समुद्र का जो स्तर है वो धीरे धीरे बढ़ रहा है। और इस तरह से अगर समुद्र का स्तर बढ़ता रहा तो वो दिन दूर नहीं जब पृथ्वी के निचले हिस्से जलमग्न हो जाएंगे। तो दूसरा हम देखते हैं समुद्री जल स्तर में वृद्धि। ग्लेशियर क्या पिघलने के बाद समुद्री जल स्तर में वृद्धि, यहाँ वही चीज़ें हैं। ग्लेशियर के पिघलने से प्राप्त जल जब सागरों में मिलता है तो समुद्र जल स्तर में वृद्धि होती है। नंबर थ्री हम देखें वर्षा प्रतिरूप में परिवर्तन। वर्षा होने और बादलों के बनने में तापमान की महत्वपूर्ण भूमिका होती है, अतः ताप में वृद्धि के कारण वर्षा प्रतिरूप बदल जाता है, अर्थात वर्षा पहले से कहीं कम होगी या पहले से कहीं अधिक होगी। दोस्तों यहाँ पर हम देखें तो कहीं ना कहीं ये जो ग्रीन हाउस गैसें हैं, ये हमारे पर्यावरण को भी बहुत ज़्यादा प्रभावित कर रही हैं। इसकी वजह से प्राकृतिक आपदाएँ तो कहीं पर आप देखेंगे सूखा है तो कहीं पर बाढ़ जैसी स्थिति है, जिसकी वजह से मानवीय जीवन एक तरह से हम कह सकते हैं संकट में है। इस तरह से कहीं ना कहीं मानव अपनी ही क्रियाओं से खुद को प्रभावित कर रहा है। चलिए आगे हम देखते हैं प्रवाल भित्ति का विनाश। समुद्री जल के ताप के बढ़ने से प्रवाल भित्ति का विनाश होने लगता है। वर्तमान में लगभग एक तिहाई प्रवाल भित्तियों का अस्तित्व ताप के कारण संकट में पड़ गया है। दोस्तों, यहाँ पर हम देखें तो जो प्रवाल भित्तियाँ होती हैं वो तरह से समुद्री जीवाश्म होते हैं, जो परत दर परत एक तरह से वो जमे होते हैं। तो यहाँ पर जब समुद्र ताप अधिक होता है तो उस वजह से वो प्रवाल भित्तियाँ धीरे धीरे ताप वृद्धि के कारण नष्ट हो रही हैं। तो कहीं ना कहीं एक तरह से हम कह सकते हैं कि ताप वृद्धि की वजह से या हम कह सकते हैं green house green house gas effect की वजह से भी ये सारी चीज़ें देखने को मिल रही हैं। नंबर फाइव हम देखें, समुद्री जल के ताप बढ़ने से प्लैंकटन का विनाश। समुद्री जल का ताप बढ़ने से प्लैंकटन का विनाश होने लगा है। प्लैंकटन समुद्री जल प्राथमिक जीव है। क्या है यहाँ पे प्लैंकटन? तो अल्यूसियन द्वीप का पारिस्थितिकी पारिस्थितिकी तंत्र, जिसमें वेल, समुद्री शेर, मछलियाँ, सी अर्चिन आदि अन्य जलीय जीव शामिल हैं, अब प्लैंकटन की कमी कारण सिकुड़ गया है। तो यहाँ पर हम देखेंगे कि एक तरह से हम हरित गृह प्रभाव या green house gas gas effect की वजह से पूरी तरह से पर्यावरण को प्रभावित कर रहे हैं। तो कहीं ना कहीं पर्यावरण भी एक तरह से प्रकृति को प्रभावित कर रहे हैं, तो प्रकृति भी हमसे कहीं ना कहीं रुष्ट होगी और आपदा के रूप में बाढ़, वर्षा और कह सकते हैं सूखा, ये सारी चीज़ें हमारे सम्मुख लाएगी और ये प्रकृति की जो भी आपदाएँ रहेंगी वो मनुष्य को झेलनी पड़ेंगी और इससे मनुष्य बहुत ही बुरी तरह से हताहत होंगे। तो नेक्स्ट हम देखते हैं प्रवासन में वृद्धि। ताप में वृद्धि होने से सागरीय जल स्तर ऊपर उठेगा तो तटीय क्षेत्र व द्वीप जलमग्न हो जाएँगे और तटीय क्षेत्र के निवासी आंतरिक भागों की ओर प्रवास करने के लिए मजबूर हो जाएँगे। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि पूरे विश्व की जनसंख्या बढ़ रही है, तो जनसंख्या की वृद्धि की वजह से आज विश्व में या कह सकते हैं आज अपने ही देश की बात कर ले तो देश में जनसंख्या की वृद्धि की वजह से बहुत सारी समस्याएँ सामने आ रही हैं। तो एक तरह से अगर हम कह सकते हैं कि इस, अगर इस तरह का ग्रीन हाउस इफ़ेक्ट होता ही रहा तो कहीं ना कहीं एक तरह से जो भुखमरी की समस्या देखने को मिल ही रही है और रहने की समस्या देखने को मिली, वो और भी विकट स्थिति ले लेगी और लोगों को जो प्रकृति के लिए बिल्कुल भी अलर्ट नहीं है, बिल्कुल भी प्रकृति की ओर ध्यान नहीं दे रहे हैं, उनको इस बात को समझना होगा कि प्रकृति अगर जीवन देना जानती है तो जीवन लेना भी जानती है। तो ये सारी चीज़ें उन्हें, उनके लिए और लोगों के लिए, लोगों को ये इस बात के लिए जागरूक करना होगा कि अभी से संभल जाएं। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी है तो एक लाइक करिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर करिएगा और प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। इसी तरह से खुश रहिए, मस्त रहिए। हमसे जुड़ने के लिए थैंक यू सो मच. जय हिंद।